आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है हबल लाइफ की इस थर्ड सिरीज में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम हबल लाइफ की एक complete सिरीज बना रहे है जिसमें 3 months की series को हमने 3 parts में तोड दिया है जिसके 2 parts already release हो चुके हैं और इस 3 months में जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप 15 to 20 kgs weight loss कर सकते हैं तो 2 parts already release हो चुके हैं अगर आपने नहीं देखे हो तो ज़रूर जाकर देखे हैं और आज हम Herbal Life का यह 3rd part याने की final series जो है लाने जारें जिसमें आप किस तरीके से आपका क्या diet रहेगा क्या आपको routine की जरूरत है कौन-कौन से nutrition की आपको जरूरत है and कुछ important tips हम आपके साथ share करें और साथ ही साथ इस video के last में हम आपको ये भी बताएंगे इस नहीं देखिए तो इस video के बाद आप देख सकते हैं नहीं तो नीचे description box में link दिवी है अब वहाँ से जाकर भी शुरू कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों इस plan में जो है हमें 8 चीजों की जरूरत पढ़ने आपने वाले एक alo concentrate की जरूरत पढ़ेगी alo concentrate liquid है a fresh है a fresh में अभी हमारे पास जो है वो है lemon flavor आप अपनी पसंद का कोई और दूसरा भी flavor available है आप वो भी ले सकते हैं जैसे कि cinnamon है, peach है, kashmiri kawa है, ginger है आप वो भी ले सकते हैं एक active fiber complex और एक hunger bar बहुत important चीज है नहीं तो जो हमारे editor है वो यहाँ पर आपको mention कर देंगे तो आपको समझ में आ जाए लिट गेन ना हो तो कोशिश करें कि समय से पहले उट जाए या कम से कम सूर्य उदय से पहले उट जाए तो 6 से 6.5 बजे के बीच में आप जरूर उट जाए अगर आप उससे जल्दी उटते हैं बहुत अच्छी बात है, सोने पे सुहाग है सो उटने के बाद सबसे पहले कम से कम आपको half liter water से start करने है आप गरम पानी भी ले सकते हैं अगर गर्मी का season है तो normal पानी भी आप ले सकते हैं बट minimum half liter पानी जरूर पीना है अगर आपसे half liter ना हो तो कम से कम 2.5 गलास तो पानी जरूर पीना है इसके बाद 5 मिनिट के बाद आपको क्या करना है एलो कॉंसेंट्रेट लेना है पहले क्या होता था कि इसके पुराने वाले plants में देखा होगा आपने कि हम वहाँ पर अफरिश बोलते रहें बट अब हम switch कर रहे हैं एलो कॉंसेंट्रेट में हमारी बोडी के लिए बहुत ही कमाल का है मतलब यह समझे आपके digestion को भी improve करेगा आपके skin quality आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है और आपके बोडी को detox करने में naturally detox करने में बहुत ज़्यादा help करता है और गर्मियों के season में तो यह वर्दान है आपको कम से कम 30-40 minute workout ज़रूर करना है मतलब साड़ी साथ बजे से लेके सवा आठ के बीच में आपको workout ज़रूर करना है और फिर आप workout क्या करेंगे वो भी हम आपको इसी वीडियो के आगे वाले हिस्से में बताएंगे और इसके बाद साड़े आठ से नौ बजे के बीच में आपका रहेगा breakfast अब breakfast क्या रहेगा वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ सो अब आपको breakfast में लेना है shake कोशिश करिए कि साड़े आठ से नौ बजे के बीच में ही अगर आपका breakfast हो जाए तो बहुत अच्छी बात है सो आपका जो breakfast है वो है आपका shake लेकिन हमने shake में थोड़ा सा changes किया shake बनाने के लिए आपको क्या क्या लगेगा सबसे पहले तो आपको लगेगा formula 1 फिर आपको लगेगा protein फिर आपको लगेगा shake mint बट हम यहाँ पर एक और चीज़ आट कर रहे है वो है activated fiber complex तो इन चारों चीज़ों का मिलाके जो है आपका shake बनेगा आपको क्या करना है एक grinder लेना उसमें 2 scoop formula 1 आट करो कितने scoop ध्यान रखो जो जो चीज मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप चाहो तो लिखके भी रख सकते हो 2 scoop formula 1 आट करो 1 scoop protein आपको आट करना है 1 scoop shake mint आट करना है एक scoop या आधा scoop आप activated fiber complex आट करोगे अगर आप first time activated fiber complex ले रहे हो तो आधा चमच लो अगर आपको लेने के आदत पढ़ चुके आप पहले से ले रहे हैं तो इस तरीके से total मिला के 2 formula 1 एक protein, एक shake mint और एक activated fiber complex का आपने grinder में डाल दिया फिर उसमें 100, 200, 300 ml जितना आपको पानी लगी उतना पानी आप उसमें add कर दीचे उसको grind करें, that's it आपका जो breakfast है, healthy breakfast है ये तयार हो गया इसमें आपको लगबग लगबग मिल रहा almost 18 to 20 grams of protein which is very good, थोड़ा सा carbohydrate and weight loss के लिए जिस भी चीज के जरुत है वो भी आपको मिल रहा है, और क्यूंकि हमने इसमें activated fiber complex add किया है, तो आपको अच्छी मात्रा में भी एक seasonal fruit ले सकते हो, जो भी seasonable अच्छा fruit हो, जो आपको suit करता हो, आपको अच्छा लगे, वो fruit आप ले सकते हैं, बट एक fruit लेना है, ऐसा नहों कि अपने fruit का salad बना लिया, mix कर लिया, that's not applicable, so दूस्तों, अब हम बात करेंगे lunch के, बट एक चीज़ यात रखेगा, आपके जो lunch का timing होगा, वो कुछ, आप ऐसी कुशिश करिए कि 12 बज़े से देड़ बज़े के बीच में, आपका जो lunch है, वो हो जाना चाहिए, लेकिन lunch करने से आदा घंटा पहले, यानि कि लगभग 12 बज़े के आसपास, 12 बज़े के आसपास, आपको एक ग्लास अफ्रिश लेना है, अफ्रिश कैसे बनता है, यह चीज़ आप सभी जानते होंगे, नहीं जानते होंगे, तो मैं आप लोगों को बता दू, आपको एक चमच अफ्रिश लेना है, आप जो अफ्रिश का जो डबबा है, उसके अंदर एक स्कूप होता है, वो एक ग्राम का स्कूप होता है, वो आपने एक ग्लास में डाल दिया और उसमें 200-300 ml अपने गरम पानी एट कर दिया, नहीं तो यही लेना है लंच में, आप कुछ भी ले सकते हो, बट आपकी плेट अच्छे से सजी होई होनी चाह Inde आपकी प्लेट में क्या-क्या होना चाहिए, मतलब आपकी staple में ऐसा होना चाहिए, कि उसमें Vitamins, Minterals, Protein, Carbohidrates और fat आपको अच्छी मात्रा में मिल जाए क्योंकि हम लोग fat loss कर रहे हैं तो हम लोग fat को थोड़ा कम रखेंगे, carbohydrates को थोड़ा सा कम रखेंगे, कैसे आपकी plate बनेगी ज़रा धिहान से सुनिएगा, अगर आपको ये teach समझ में आ गए तो कभी भी आपको life में problem नहीं होगी, करना है, सबजी बनाने हैं, कभी-कभी, मेरी ये छोटी सी सलाय आप सभी लोगों के लिए, कि कभी भी जब आप सबजी बनाओ, तो कोशिश करो कि आधी पकी होई होनी चे, मतलब पूरी तरह उसको मत पकाओ, 30% उसको आधा पका होगा, छोड़ दो, बाकि अब उसमें मसाला, थोड़ा बहुत oil, जो healthy oil होता है, वो आप डाल सकते हो, अगर रोज-रोज नहीं कर सकते हो, कम से कम कभी कभार ट्राइ कर लो, तो सबसे पहले salad लिया, फिर आपने सबजी ली, सबजी का मिक्स बाउल भी बना सकते हो, या जो भी घर में सबजी बनी हो, वो आप बना सकते हो, कभी कभार, बस कोर्शेश करो, कि सबजी बहुत ज़्यादा पकी होई नहीं होनी चीए, थोड़ा बहुत उसको आधा पकावा छोड़ा, फिर इसके बाद हम लेंगे कार्बोहिटरिट, या तो आप चावल ले सकते हो, थोड़े बहुत, या फिर आप कभी कभार, दो-तीन चपाती भी ले सकते हो, तो कभी चावल, कभी चपाती, जैसे आपको ठीक लगे, हम दोनों एक साथ नहीं लेंगे, आदे घंटे बाद, जबी भी आपको प्यास लगे, पानी वानी पीते रहे, जितनी आपकी ज़रूत हो, पानी अच्छी मात्रा में आप पीते रहे है, ठीक है, इस चीज का जरूर ध्यान रखना है, तीन बज़े आपको फिर से एक और बार अफ्रिश लेना है, कितने बज़े, तीन साधे तीन बज़े के आसपास आपको एक और बार फिर से अफ्रिश लेना है, हमने यहाँ पर कुछ बहुत अच्छे healthy option रखें and I am sure कि आप सभी लोगों को पसंद आएंगे and अगर आप office में भी work करते हो तभी भी आप इने easily carry कर सकते हो या easily बना सकते हो मतलब बहुत सरी चीज़े तो आपके घर के आसपास में या आपके घर पर ही available होगी अगर आपको फूट खाने का मन है तो आप पाई ले सकते हो जो मुर्मुरा भेल होती है या फिर मखाना भेल होती है यह भी ले सकते हो चौता option अगर आपको कुछ नहीं खाना है सिर्फ पानी पीने टाइप का कुछ मने है लिक्विड में तो फिर आप नारियल पानी वित्मलाई ले सकते हो और पाँचो उप्शन आप चाहो तो साउट इंडियन फूट जैसे कि आप जो डोसा होता है जो इडली होती है वो आप ले सकते हो अगर आपको कुछ प्रॉपर बहुत ज़्यादा ही भूट लेगी अगर आपके घर के आसपास में हम सब का कल्चर अलगे कोई राजस्तान में रहता होगा कोई पंजाब में रहता होगा कोई माराश्र में रहता होगा तो हम सब के यहां पर अलग-अलग कल्चर में अलग-अलग चीज़े अवेलेबल होती है अगर आपको लगता है कि आपके घर में कुछ अच्छे snacks के option होते हैं जो आपके culture से match करते हैं आपके regional में available होते हैं तो आप उसे भी add कर सकते हैं तो दोस्तों अब हम बात करते हैं रात को हमारा dinner किस तरीके का होना चाहिए देखे कोशिश करिए कि अगर आप चाहते हैं कि रात को आपका जो weight है वो हमेशा अच्छा रहे जादा नहों तो कम से कम साड़े 8 से पहले जो है आपका जो dinner है वो हो जाना चाहिए और आपका dinner किस तरीके से होना चाहिए वो मैं आपको बता दूँ आपके रात का dinner बहुत ज़्यादा heavy नहीं होना चाहिए ठीक है कभी कोई function है कोई party है कई बाहर गए महिने में एक दो बार ऐसा कुछ हो गया तो फिर ठीक है लेकिन अगर रोज रोज आप ऐसा करोगे तो बहुत मुश्किल है तो रात को आप simple सा अपना food लीजे अब beans हो गया वो भी ले सकते हो नहीं तो आप चाहो तो सबजी लो डाल लो एंड उसके साथ आप चपाटी को भी ले सकते हो तो simple तरीके से या फिर आप कभी कभार vegetable डलिया बना सकते हो या कभी कभार आप उपमा भी बना सकते हो तो simple रात के जो हमारे खाने में चीज़े similar घर पे होती है बट बिल्कुल वैसा ही जो है आप अपना dinner ले सकते हो तो कुछ इस तरीके से आपको Hubble Life लेना है आपके third month में और इस month में हम sure कि अगर आप इस plan को properly follow करते हैं तो 4 kg से लेके 6 kg तक आप easily loss कर सकते हैं तो इस तरीके से properly हमारा जो task है 15 kg minimum weight loss करने का वो हम achieve कर लेंगे just within 3 months तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आपको अपने workout में क्या करना है देखें make sure करिए कि सुबह तो आप workout ज़रूर करें अगर सुबह टाइम नहीं मिलता तो शाम को ज़रूर करें और जिन लोगों को दोनों टाइम वक्त मिलता है और जो लोग चाते हैं कि या थोड़ा सा extra weight loss हो जाए तो वो लोग दोनों टाइम workout करें तो बहुत अच्छी बात है और ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा workout करना है सुबह एक घंटा शाम को एक घंटा नहीं दिन भर में total मिलाके आपको सिर्फ और सिर्फ एक घंटे का workout करना है उससे जादा workout करने के जरूरत बिल्कुल भी नहीं अब आपको workout क्या करना है जरह मैं आप लोगों को बता रहे तो आपको कुछ परिशान होने के जरूरत नहीं कहीं जिम जाने के जरूरत नहीं कहीं योगा क्लास लगवाने के जरूरत नहीं हाँ अगर आप जा रहे हैं और आप जा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है तो आप definitely अच्छे level पर पहुँच चुके हैं यानि कि advance level पर पहुँच चुके हैं क्योंकि यह जो है part 3 है इसका मतलब आप work out कर रहे हैं physically active है तो आप क्या कर सकते हैं advance level पर switch कर दीज़े वहाँ पर आपको तीन options मिलते हैं आप अपना level select कर लो advance and फिर वो workout आप करना शुरू कर सकते हैं Monday को अलग है Tuesday को अलग है Friday को अलग है वहाँ पर हर दिन का अलग लग workout है उस दिन के ही साब से आप select करके अपना workout कर सकते हैं तो यह आपको morning में करना है and evening में आपको कम से कम 20 से 25 मिट के लिए walk पे जाना है शाम को अगर आपको time मिलता है 5 बजे 6 बजे के असपास 7 बजे के असपास तो कम से कम 20 minute के लिए fast walk करना के लिए निकल जाओ, तो यह आपना headphone लगा के मज जो, अपने दोस्तों के साथ मज जाओ, बस walk करने के लिए निकल जाओ, timing लगा दिया अपने इतने timing के लिए अपना workout जो है, इतने timing के लिए आपकी walking जो है, हो जाने चाहरे, healthy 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 का application download कर लो वहा करने जा सकते हो 10-15 मिनिट के लिए तो इस तरीके से आपको आपका प्रॉपर वरकाउट करना और ये करना बहुत ही मस्ट है कभी हफ़ते में इक हाथ बार छोड़िया तो कोई बात नहीं लेकिन पांच दिन वरकाउट करना जरूरी है और कितना करना है सिर्फ 40 मिनिट ही तो कि यार ये तीन महीने का प्लान फॉलो कर लिया वेट लॉस हो गया अब छोड़ने के बाद हबल लाइफ छोड़ने के बाद हमारा वेट लॉस तो नहीं होगा ऐसा डेफिनिटली बहुत सरा कन्फूजन आप सभी लोगों के दिमाग में होगा तो मैं आपको बताना चाहता जैसा मैंने आपको प्लेट बताई है अपनी प्लेट को वैसा ही बनाना आपकी प्लेट कैसी होनी ची मैंने आपको दोफर का जो हमारा खाना है लंच है उस टाइच में आपकी प्रॉपर प्लेट होनी ची जैसमें सालेड हो सबजी हो डाल हो कभी चावल है कभी रोटी है त आपके प्लेट में वाइटामिन्स, मिन्रोल्स, प्रोटीन, कार्बोईडरेट, सब कुछ होना चाहिए, यहीं ना हो कि बहुत सरी लोग क्या करते हैं, थोड़ी सी डाल लिए और बहुत सरा चावल खा रहें, तो इससे कार्बोईडरेट की मात्रा बढ़ गए, आपको बैले नीचे, जिसमें आपको वाइटामिन्स, मिन्रोल्स, प्रोटीन मिल जाओ, थोड़ा सा अच्छा खासा जो है, आपकी से इतनी जरूत, उससाब से आपको कार्बोईडरेट मिल जाओ, तो अपनी प्लेट को डिजाइन करना सीख लो, पहली चीज, दूसरी चीज, अगर हो स हो सके, तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो सके, तो कोई बात ही, तीसरी और बहुत ही गलत आदत, आप बिलकुल फॉलो मत करो, चाए, कॉफी, ये सारी चीज़े अगर आप लेते थे पहले, अभी तो आप शेक पे आ आगए थे, तो इस चीज को फिर से आदत मत लगने कभी कबार ले रहे हो, ठीक है, दिन भर में एक आद बार ले लिया, लिमिट भी ले रहे हो, तो ठीक है, लेकिन अगर फिर से दूदू, तीन, तीन, चार-चार बार आप कॉफी और ये चाय पीने लग गए, तो फिर बहुत मुश्किल है, चौती चीज, अगर आप वेट बढ़ाना नहीं चाते हो, आप चाते हो कि भाई ड हेट मेंटेइन रहे है, तो आप अफ्रिश हमेशा जरूर अपने पास रखो और हंगर बार अपने पास जरूर रखो, अपनी उसे अपर नीच हो रहा होगा, तो ये उसे अच्छा रखने में बहुत जादा मदद करेंग मतलब यही समझो कि अगर वर्काउट नहीं किया तो आपके खाने का मन नहीं होना चाहिए तो कैसे भी करके आपका वर्काउट जो है होना ही चाहिए दिन भर में कभी भी आप करलो, सुबह करलो, शाप को करलो चटवी और बहुत ही इंपोर्टेंट चीज चाहिए आप मेल हो या फीमेल हो, दो चीज़ बहुत ध्यान रखना आपका कम से कम धाई से तीन लीटर पानी मिनिममम बोडी में जाना चाहिए और कम से कम 40 से 50 गराम प्रोटीन आपकी बोडी को मिलना ही चाहिए कितना 40-50 gram minimum protein मिलना ही चाहिए आप मेल हो फीमेल हो बस इस चीज का आप ध्यान रख लो और बहुत ही important चीज अगर इनके सब को लगता हो कभी घबर कि अरे यार मेरा weight gain हो रहा है क्या करूँ क्या करूँ तो आप हफ़ते में एक बार क्या कर लो या तो detox कर लो या फिर उपवास रखें डिटॉक्स कैसे रखते हैं आपने इतने सारे plants हमारे follow किये तो आपको पता होगा कि किस तरीके से detox करते हैं या किस तरीके से उपवास रखते हैं उपवास रखने का simple सा मतलब है, उस दिन आप खाना बहुत कम खाते हो, carbohydrate बहुत कम खाते हो, उस दिन आप fruits पे रहते हो, dry fruits पे रहते हो, salad पे रहते हो, या फिर sprouts पे रहते हो, ज्यादा नमक वाली चीज़ें नहीं खाते हो, ज्यादा grains नहीं खाते हो. तो इस तरीके से अगर ये आप साथ चीजे टिप्स फॉलो करते हो जो आपको बताएं तो I'm sure कि आपका weight gain फिर से नहीं होने वाला है और कभी कबार अगर आपसे हो सके तो shake लो नहीं तो आप कोई भी एक अच्छा खासा protein shake ले सकते हो इस चीज का ध्यान रखना तो दोस्तों अब इस वीडियो को end करने से पहले मैं आपको दो छोटी सी लेकिन बहुत important सला देना चाहूँ यह जो भी प्लान मैंने आप लोगों के साथ discuss किया यह अपनी coach के guidance में ही follow करना खुझ से follow करने की कोशिश मत करना because इससे फिर आपको नुकसान पहुच सकता है हाँ हो सकता है कि आपको result आजाए बट अगर आपका coach हो तो बहुत अच्छी बात है because बीच में definitely कुछ न कुछ परिशानिया आती जाती रहती हमारी life में कभी आप कुछ चीजे miss हो गई, कभी आपसे नहीं हो पाया, कभी आप बिमार पढ़ गए something something तो बहुत सरे questions होते हैं कभी आपका weight is stuck हो गया, तो आपका coach आपको help करेगा नहीं तो आप बीच मंचधार में फस जाओगे, फिर आपको दिक्कत हो जाएगी, फिर आपके पैसे फेस्टों में पहली चीज़, दूसरी चीज़, हवल लाइफ के जितने भी product है जितने भी product हैं, वो कभी भी आप अपनी coach से ही खरीदे आपको लगे कि मुझे यहां पे सस्ता मिल रहा है, बट वो फेक हो सकता है, वो duplicate हो सकता है आप देखेंगे, जनरली बहुत सारी लोग complain करते हैं, कि हमें पुराना product मिला, इससे हमको यह दिक्कत हो गई, इसमें थोड़ा सा चीटे या निकली, या फिर यह पूर पहले से रबचर था, हबल लाइफ अपनी हर एक product पर यह mention करता है, कि वो कभी भी हमें लगता है कि हमारा काम है आप लोगों को बताना, इसे के साथ इस वीडियो को समात करता हूँ, अगर आप कुछ query करना चाहें, या हमसे diet plan लेना चाहें, या कोई product लेना चाहें, या हंगर बार मंगवाना चाहें, तो आप इस number पर भी contact कर सकते हैं, हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश किये कि हम आपको भैतरीन से भैतरीन चीज़ बताएं, ये वीडियो लंबा इसलिए हो गए, ताकि आपका एक एक डाउट क्लियर हो जाए कि क्या खाना, क्या नहीं खाना, कब उठना, कब नहीं उठना, कब पीना, कब क्या नहीं पीना चाहें, सारी बताने की पूरी कुश्श की तो इसे के साथ इस वीडियो का समात करता हूं और मैं दिल से आपके स्वास्त की अच्छी बोडी की अच्छे शेप की कामना करता हूं धीर सार प्यार आप सभी लोगों के लिए शुक्रिया